गाजा में इस्रेल के ताबर्तोड हमले जारी है इस्रेल ने एक बार फिर से गाजा में हवाई हमला किया है हवाई हमले के बाद गाजा धमाकों से गूज गया इस्रेल सीमा के पास कई अमारतों को भी नुकसान पहुंचा है एफ-16 फाइट जेट गाजा के उपर देखे गए हैं इस्रेल के हमले में कई अमारते तबाह हुई है ये ताजा जानकारी गाजा से सामने आई जहां पर इस्रेल के ताबर्तोड हमले लगाता जा रही है गाजा के युध में भले हमास को हराने के दावे किये जाएं लेकिन जिस तरह से मुस्लिम मुल्क अब हमास का साथ देने के लिए एक जुट हुए हैं उससे इस्रेल में हड़कम मच गया है इरान के साथ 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 सौधी अरब भी गाजा में बेताहाशा मौतो को देखने के बाद अभियुध करने का मन बनाने लगा है यानि सौधी अरब और इरान अब एक साथ आ गए है जीत रहा है हमास मुस्लिम देशों की गुप्द बैटर हमास को मरते हुए नहीं देख सकते हैं खाजा को नक्षे से मिटते हुए नहीं देख सकते हैं आखें बंद करके फिलिस्तीनियों का नरसंगार नहीं देख सकते हैं इस्राइल मान जाओ वरना दुनिया के नक्षे से मिटते हैं ये धम के ये चेताओं नहीं इरान के साथ साथ अब तमाम मुस्लिम देश इसरेल को देने लगे हैं जंग के एक महीने बाद 57 मुस्लिम देशों का गुस्सा साथवें आसमान पर पहुँच चुका है 12,000 से जादा लोग घाजा युद में मारे जा चुके हैं घाजा पट्टी की 45 फीस्ती या कहें की लगभग आधी इमारतें पूरी तरह से तबाह और बरबाद हो चुकी हैं लेकिन इस दोरान एक भी मुस्लिम देश ने इसरेल पर सीधा हमला नहीं किया लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि इरान के साथ साथ कई मुस्लिम देश इसरेल से सीधी जंग का मन बना चुके हैं घाजा युद अब धर्म युद की तरफ बढ़ चुका है इसरेल की खोफिया अजनसी मुसाद और अमेरिका की खोफिया अजनसी सीधी को इनपुट मिले हैं कि इरान के कहने पर साथी अरब में इसरेल के खिलाफ जंग करने के लिए घुप्द मीटिंग हो रही है इरान साथी अरब की खासम फदल देन इसरेल कनक्शन इरान साथी अरब सीरिया जोड़न कम से कम ये पांच मुस्लिम देश इसरेल पर मिलकर कभी भी हमला कर सकते हैं अगर इरान की बात करें तो उसकी सेना में माहिर लड़ाके लंबी दूरी की घातक मेसाइल रॉकेट की बेहत धातक और खतरनाक वेरियंट मौजूद है सिर्फ 45,000 लड़ाके सबसे एडवांस और घातक हथ्यारों से लैस इसरेली सेना से मुकाबला कर रहे हैं कहा तो यहां तक जाने लगा है कि महज रॉकेट, एंटी टैंक मेसाइले और बारूदी सुरंगे और कुछ भारी हथ्यारों के बलबूते हमास के लड़ाकों ने घाजा युद्ध को एक महीने तक खीश लिया है अगले एक हफ़ते के अंदर हमास को 57 मुसलिम देशों से जंग में सीधा साथ मिलने की उमीद है इसलिए हमास के प्रवक्ता और नेता डंके की चोड़ पर कह रहे हैं कि हमास को हराना ना मुम्किन है इसरैल पर हमले को तयार 57 मुसलिम देश घाजा में इसरैली हमलों के खिलाफ मुसलिम देश एक जुट हो रहे हैं हम आपको बता दे कि सौधी अरब की राजधानी रियाद में घाजा के मुद्धे पर इसलामिक सा योग संगत है यानि OIC में बैठक हो रही है और इस बैठक में इरान के राजधा को लेकर इरान कितना गंभीर है इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इरान ने अपने विशेशग्यों के एक तीम रियाद पहले ही भेज़ दी थी सौधी अरब में इरान के राजधूद अली रेजा इनायती ने OIC के इस बैठक को खास बता रहा और कहा कि ये बैठक विभिन इसलामिक देशों द्वारा सुझाए गए प्रस्ताबों के आधार पर घाजा युद में इसरायल के इक्शन लेकी ये फिए अफरीक ये बाहत खोईबाद बारूद से मिलेगा जवाब ये वागियत तीस के वजुद दरे एक तरफ उतरी घाजा से 11 लाख लोग दक्टनी घाजा की तरफ भाग रहे हैं लाखों फिलिस्तीनी और घाजा के लोगों के लिए घाजा की जमीन साक्षात नरख बन चुकी है इधर हमास के टॉप कमांडर इसमाईल हानिया इरान के साथ मिलकर इसरैल से लंबे युद की जबरदस्त तयारी कर रहे हैं जरा इन तस्वीरों को देखिए हमास के नेता और टॉप कमांडर इसमाईल हानिया इरान के विदेश मंत्री होसैन अमीर अब्दुल्ला हियान के बीच एक जबरदस्त मीटिंग होई थी कतर की राजधानी दोहा में होई इस मीटिंग में इरान ने हमास के लीडर शिप को साफ बता दिया है कि इरान इसरैल के खिलाफ जंग में उतर चुका है अब इरान की बेताहशा सैन्य ताकत हमास की ताकत बन गई है यानि घाजा में अब इसरेल को सिर्फ हमास से नहीं बलकि एरान की सीना लबनन के हजबुला लड़ाकों और हमास के सुरंग जिहादियों से जंग करनी पड़ेगी देखे एरान की विदेश मंतरी होसेन अमीर अब्दल्लाहियान ने इसरेल को क्या धम की दी है दूसरी तरफ इसरेल के प्रदान मंतरी और उनकी वार कैबिनेट इस वक्त क्या कर रही है जरा ये भी जान लीजे नेतनियाहो गाजा वार्डर के असपास अपने टॉप कमांडरों का होसला बढ़ा रहे है गाजा में घुसकर हमला कर रहे है आईडियाफ के सैनिकों से मिलकर नेतनियाहो ग्राउन रिपोर्ट पर जंग के ताजा हालातों को जान रहे है इसरेली सेना ने उत्तरी गाजा, मद्ध गाजा और वेस्ट बैंक में कई सीक्रिट ओपरेशन किये है दावा तो यहां तक किया गया है कि जिस तरह से हमास कायर चीफ, नेवल चीफ और गाउन फोर्सेश चीफ समेथ पैसर टॉप कमांडर हमास के मारे गए हैं उनकी मौत के पीछे हमास से जोड़े डबल एजेंट है जिसने इसरेल की आईडियफ को हमास के टॉप कमांडरों की सटी जानकारी दी है इसलिए इसरेल की एरफोर्स ने बिन पॉइंट से हमास के कमांडरों बर सीधे बम और मिसालों से हमला किया है एक अनुमान के मताबिक हमास के टॉप कमांडरों के साथ उनके परिवार, रिष्टेदारों के बांट सोसी ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं इस्रैल के रक्षामंत्री यो गैलन्ट, इस्रैली सेना के चीफ और डिफन स्टाफ खर्जी हलेवी, आईडियाफ के ब्रिगेटियर जनरल इद्जिक कोहिन का साफ कहना है कि हमास को गाजा पट्टी में अब दोबारा कभी नहीं गुसने देंगे और ना ही अब गाजा में कभी भी हमास का एक भी लड़ाका या नेताज जिन्दा बच पाएगा इस्रैली सेना के स्पेशल फोर्स इस वक्त गाजा सिठी के बेहत अंदर उसका ऑपरिशन चला रही है इस्रैली सेना के टॉप कमांडर्स की मीटिंग में एक ही बात पर खास जोर दिया जा रहा है कि हमास की भीशन तबाही और इस्रैली सेनिकों को हमास के जानलेवा हमलों से बचाना है यही वज़े है कि इस्रैली जमीनी सेना से खुफ्या इंपुट लेकर उत्तरी गाजा, दक्षनी गाजा और वेस्ट बैंक में चुन चुन कर भीशन हमले कर रहे है खबर तो यहां तक आ रही है कि इरान के इशारे पर लेबनन के हिजबुल्ला ने इस्रैली सेना से सीधी जंग के लिए घाजा पट्टी को फाइनल वार जोन बना दिया है इरान से मेली बैतरीन ट्रेनिंग की बदूलत हिजबुल्ला के 65,000 लड़ाके इस्रैल के लिए किसी यमदूट से कम नहीं है अगर हमास, हिजबुल्ला और दूसरे जिहादी गुटों के लड़ाकों को जोड़ दिया चाए तो इस वक्त 2,56,000 से जादा फूंखार लड़ाके घाजा, इसलाम और जिहाद के नाम पर इस्रैलियों को गाजर, मूली की तरह काटने पर उतारू हो चुके हैं इसके अलावा हिजबुल्ला के पास 45,000 ऐसे लड़ाके हैं, जो अमेरिका और रूस के स्पेक्शल फोर्स के सैमिकों की तरह जंग करने में माहिर है हजबुल्ला चीर, हसन नस्रॉल्ला यहां तक दावा करते हैं, क्यों उनकी पास 1,50,000 से जादा मिसाइले हैं, जो इस्रैल को मिडल इस्ट के नक्षे से मिटा देंगी लेकिन सबाल उड़ता है कि जिस तरह से इस्रैल ने अफ घाजा पर हमले शुरू किया हैं, क्या ऐसे हालात में हमास समर्थक मुस्लिम देश इस्रैल को रोख पाइंगे एक महीने से जादा की जंग के बात पता चला है कि उत्तरी घाजा से सत्तर फीजदी फिलिस्तीनी और हमास समर्थक बात चुके हैं उत्तरी घाजा से दक्षुनी घाजा के बीच लगभग 14 किलो मीटर का फासला है दक्षुनी घाजा से लगभग उत्तरी घाजा से 7 से 8 लाक लोग पहुँच चुके हैं जबकि होतरी गाजा में फंसे डेर से 2 लाक लोगों को हमास के लडाकों ने मानौग ढाल बना रखा है जनाजों का ताता हथ्यारों के साथ हमास के लडाकों के लड़ने की क्षमता साथ दिखा रही है कि जंग अभी खत नहीं होगे बलकि अभी जंग में बहुत से खिलाड़े खून की होली खेलने का प्लान बना चुके हैं